हलो स्टुएंट्स हाई यू तो चुड़े भी गूइंग तुछ फर्स्ट मार्च टुज़ान टुज़ेंटी दा हिंदू और इंडिन एक्सपेस की न्यूज तो चलो पहले न्यूज लेते हैं हम लोग क्या रहा न्यूज में क्या क्या आपके एक्जाम में आ सकता है चलो ग अटाली टावर पर हमला हुआ था और उसके बाद इसने अफगानिसतान पर प्लस आपके कहां पे इराक पर हमला किया था और वहां का जो आपके तालीमानी administration था यानि कि तालीमानी लोगों ने capture कर रखा था और terrorist activity चराया करते थे all over the world उसको पूरी तरीके से demolish कर दिया था अब देखर यहां से question क्या बन सकता है हमारे exam के लिए पहला यह थोरा सा हम लोग past का question पूछ लेंगे कि जो twin tower या trade tower पे जो attack हुआ था बाइध तालीमानी या बाइध आईसे टरिस्ट वो कब हुआ था था तेक है उसका date search करना वहां से question बन सकता है दूसरा अफगानिस्तान की एक बार जोग्रफी को पढ़ देना किस किस अफगानिस्तान किस किस country के साथ क्या करता है boundary शेयर करता है हो सकता है कि इस बार आपके एक्जाम के में यूपीएस्टी के mcq के paper में आ जाए अगला गड़ देखें curfew re-imposed मेहालिया हुआ यह कि मेहालिया में एक आपकी इस्ट खासी हिल डिस्टिक में खासी student union and non-tribal during a meeting over a CA क्या हो गया आपका टॉक थी लेकिन वहाँ पे वाल इन शिरू हो गया और पुलिस को क्या इंपोस करना पड़ा curfew impose करना पड़ा अब देखो यहां से question हम करेंगे क्या जो मेगाले या उसके आसपास क्या पड़ेंगे गारो खासी जैनतिया hills जो है उसके बारे में आप लोग पड़ेंगे ठीक है तो देखो यह जो question है यह जो bringing back आफ चीटाज यह वाले question से कहा कहा से question बन सकता है एक तो आपका बन सकता है geography कैसे geography से इस तरीके से question बन सकता है कि चीटाज जो अफरीका से ले कर आ रहे हैं वहाँ पे ग्रासलेंड है अब आपको सरच करना है इंडिया में ग्रासलेंड कहां है ठीक है आपको में तौर पे MP में थोड़ा बहुत आपका 36 गड़ हो गया महाराश्च वहां ग्रासलेंड मिलेंगे और वहीं इस चीताज को इंटर्ड्यूस करेंगे ठीक है दूसरा एक कोशन यह बन अगला स्लाइड लेते हैं ठीक है जमुएन कश्मीर यूजिस 2011 डेटा फॉर डी लिमिटेशन टीक है 2001 सेंसर फिगर्स फिगर्स वर यूज इंडी अट्री एंड स्टेट अब यहां से हमें कोशन बनेगा वो किसके बारे में अब आउट डी लिमिटेशन कमिशन क्या होता और कैसे होता है तो अगली स्लाइड में देखते हैं वाट इस डी लिमिटेशन कमिशन चलो तो देखो यह है आपका डी लिमिटेशन लिटरी मींस दा आक्ट और प्रोसेसिंग फिक्सिंग फीट्स फिक्सिंग लिमिट्स और बाउंडरी ऑफ टेरिटोरियल कंस्टिशन सी और सीधा कोशन आते हैं कि डी लिमिटेशन कमिशन अब तक कितनी अबरन चुका है तो देखो फोर टाइम बन चुका है 52, 63, 73, and 2002 उसी के बेसिस पर क्या करते हैं जो पार्लिमेंट की सीट्स होती है अलॉट्मेंट होता है जैसे यूपी में आपका 80 सीट्स हैं करते हैं लौका यहां से बनता है कि डी लिमिटेशन कमिशन जो है कि अंडर आटिकल में होता है जो क्या लिखा हुआ अंडर आटिकल एकट ने चुका हुआ है अफर every census हर 10 सार में पर ऐसा हुआ नहीं है फिर अंडर अर्टिकल 170 स्टेट अलसो गें डिवाइद इंटो ट्रिक्ट्रिट्वल कॉंस्टिटिए अस पर दी लिमिटेशन आक्ट आफ्टर अर्टिकल 170 फिर अगर नीचे आएं तो यह अपॉइंट कॉन करता है बाइदी प्रेसिडेंट और कंपोजीशन देखें कि क्या लिखा हुआ है तो डिटर्माइन दा नंबर और बाउंडरीस ऑफ दी कॉंस्टिए तो मेग पॉपलेशन ओपॉपलेशन ओपॉपलेशन ओपॉंस्टिए नियरली एक्वल ठीक है फिर इडेंटिफाइज सीट इसर्फ फॉर सीनस्ट ज्यांद रहा है का ओभी सी के लिए नहीं सीनस्ट के है ठीक है फिर क्या है और कैन नॉट भी कॉल्ट इन एनी कोड जो डी लिमिटेशन कमिशन का जो जज्जमेंट होगा जो भी इनका क्राटीरिया होगा डिवाइज डिवीजन ओफ सीट कहीं पर सीज बढ़ ले होंगी कहीं पर सीज घट रही होंगी उसको आप किसी भी कोड पर चालेंग्ज नहीं कर सकते हैं ठीक है चालो अगला न्यूज देखते हैं ठीक है अगला न्यूज यह रहा वाशनिंटन स्टेट सीज फर्स वाइस डेट इन यूएस तो भाई पहली बार यूएस में भी आपके क्या कोरोनो वाइरस के जो डेथ है वो हुई है और साट लोग इस समय 60 लोग अमेरिका में इंफेक्टेट यानि कि चाइना के बाहर भी जा रहा और दूसरा न्यूज यह रागली साउथ कोरिया में टोटल लॉफ इंफेक्टेट कितने हो गए है 3150 ठीक है तो अब धीर-धीर यह कोरोनो वारिस चाइना के बाहर भी फैलना शिरू अगला एक छोटी सी जुश्ती आस्ट्रोमर्स डिस्कवर सेवेंटी न्यूप्ल टेलिस्कोप तो आपको सरच करना है केपलर स्पेस टेलिस्कोप के बारे में जड़ा वह बनाना नोट्स बनाना आ सकता है अगला दिखते हैं एग्जियार यह मैं पहले भी अपने वीडिय तो इसका असर क्या होगा कि हम पहले भी इसकर चुक्कि एक बाई रिजलिजन करें तो क्या चाहें आपका भूड़ा फ़ोन हो चाहें आइडिया हो चाहए एटमल रोस अभावन कर दिया है इस से होगा यह कि आने वाले डाइम पर आपकी जितनी भी mobile services है, internet services है वो महगी होगी, क्योंकि ये सारा का सारा पैसा जो है, ये companies किसे लेंगी अपने customers से लेंगी, ठीक है चालो, तो ये थी आपकी news 1st March 2020 की आपके upcoming UPSC और PCS exam के लिए अगर आपको ये चैनल पसंद आता है तो प्लीज मेरे पौरूज जैन, YouTube चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और शेयर करो, मिलते हैं 2nd March की news के साथ